सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। फाइनली Realme वालों ने अपने Realme 8 5G and Narzo 30 5G के अंदर Realme UI 4.0 based on Android 13 का जुलाई मंथ का new software update rolling out करना स्टार्ट कर दिया है। और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के ऊपर अपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है। और इस वीडियो में मैं इसी अपडेट के बारे में बताऊंगा कि आपको कौन कौन से न्यू फीचर्स देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही इसका बैटरी परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है, इसका गेम परफॉर्मेंस किस टाइप से देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैं इस अपडेट का Full Review देने वाला हूँ दोस्तों, तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर बग्स और फीचर्स वगैरह के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, जहाँ पर आपको F.07 का new update देखने को मिलता है। और इस अपडेट का जो साइज है 1.34 GB का है दोनों ही डिवाइसेस में। और ये आपको Realme UI 4.0 के अपडेट के साथ ऑफिशियल वर्जन देखने को मिल जाता है। बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 13 के अपडेट के साथ फिफ्थ जुलाई 2023 का करंट मंथ का latest enhance Android system security देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जो डायनामिक कंप्यूटिंग इंजन है उसके परफॉर्मेंस और उसके स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि जो apps experience, battery life, speed और स्टेबिलिटी वगैरह जो है काफी अच्छा देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों कोई कोई यूजर को कुछ कुछ टाइम पर लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की, तो वो आपको मिलता है दोस्तों सेटिंग के अंदर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर सिस्टम सिक्योरिटी को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको गूगल प्ले सिस्टम अपडेट देखने को मिलता है। और इस अपडेट को करने के बाद अगर आप गूगल प्ले सिस्टम को अपडेट करते हैं तो आपको फर्स्ट जून 2023 का latest Google Play system update देखने को मिलता है। पहले दोस्तों फर्स्ट मई का देखने को मिलता था, लेकिन इस अपडेट के बाद आपको फर्स्ट जून 2023 का latest Google Play system update देखने को मिल जाता है।
इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कम्युनिकेशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो मोबाइल नेटवर्क कनेक्शन और कम्युनिकेशन है उसको यहाँ पर और भी इम्प्रूव किया है। उसकी जो स्टेबिलिटी है उसको यहाँ पर इम्प्रूव करके स्टेबल कर दिया है, जिससे कि जो मोबाइल नेटवर्क अप डाउन हो रहा था वो यहाँ पर स्टेबल देखने को मिलता है। आपको इस अपडेट के बाद मोबाइल नेटवर्क का जो प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो ऐप्स के अंदर यहाँ पर दोस्तों जो वेदर ऐप्स है वो आपको वेदर का इंफॉर्मेशन प्रॉपरली शो नहीं करता था, कभी-कभी जो है अनअवेलेबल करके मैसेज शो कर देता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको वेदर का इंफॉर्मेशन प्रॉपरली देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो वो आपको मिलता है दोस्तों डिस्प्ले के अंदर। अगर दोस्तों आप वीडियो प्लेबैक करते हैं या फिर आई प्रोटेक्शन मोड ऑन करके रखते हैं तो आपका जो डिस्प्ले है वो ब्लैक हो जाता था। आई मीन डिस्प्ले ऑन रहता था फिर भी ब्लैक स्क्रीन देखने को मिलता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो अगर दोस्तों आप रिकॉर्डर ऐप्स से रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं तो उस टाइम पर आपको साउंड क्वालिटी खराब देखने को मिलता था, प्रॉपर वे में साउंड क्वालिटी सुनने को नहीं मिलता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप रिकॉर्डिंग वगैरह करते हैं तो आपको बेटर और परफेक्ट साउंड क्वालिटी देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो पावर कंजम्पशन के अंदर यहाँ पर दोस्तों पावर कंजम्पशन जो है कुछ कुछ सिचुएशन में काफी ज्यादा यूज होता था। साथ ही थर्ड पार्टी एप्स वगैरह जो है कैमरा यूज करने के टाइम पर काफी ज्यादा पावर कंज्यूम होता था। तो उस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि जो बैटरी लाइफ है, बैटरी बैकअप है, वो आपको बेटर देखने को मिलता है। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर यहाँ पर दोस्तों कैमरा इफेक्ट में प्रॉब्लम होता था, साथ ही कुछ कुछ सिचुएशन में परफॉर्मेंस जो है प्रॉब्लम करता था, जिसकी वजह से फोटो वगैरह लेने में, कैमरा यूज करने में प्रॉब्लम फेस होता था। तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के साथ फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आप फोटो वगैरह लेते हैं तो आपको बेटर इफेक्ट के साथ फोटो और परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर दोस्तों जो बैटरी बैकअप है, बैटरी परफॉर्मेंस है, वो आपको पहले से बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों आपका थर्ड पार्टी एप्स वगैरह ज्यादा बैटरी कंज्यूम करते थे, कैमरा यूज करने पर ज्यादा बैटरी कंज्यूम करते थे, तो उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है, जिससे कि अब आपको better battery life, battery backup देखने को मिलता है। साथ ही दोस्तों इसका जो चार्जिंग स्पीड है वो भी आपको सही देखने को मिल जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आप चार्जिंग करते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके गेम परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो गेम परफॉर्मेंस है वो पहले से थोड़ा बेटर देखने को मिलता है। पहले दोस्तों काफी ज्यादा लेगिंग इशू, जिटर इशू और फ्रेम ड्रॉप इशू देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके बेटर कर दिया है। लेकिन दोस्तों अभी भी आपको बीच बीच में लेगिंग इशू देखने को मिलता है जो कि पहले से थोड़ा कम हो गया है। साथ ही दोस्तों अगर आप ज्यादा गेम खेलते हैं तो आपको थोड़ा हीटिंग इशू और थोड़ा फास्ट बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। तो ये रहा इस अपडेट का Full Review. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।